नंबर अठारह अघरो दिवस, ब्रैकेट में है आस्वाद लेख। इसके आस्वाद हमें करवाने वाले कवि का नाम है that is Venubhai Venubhai Purohit. Venubhai Purohit कौन है? तो वेणुभाई पुरोहित जामनगर जिला के अंदर आया हुआ जाम खंभालिया के अंदर जन्म लेने वाले व्यक्ति। पिता का नाम जमुनादास, माता का नाम गुलाबी बहन। उसको संत खुर्शीदास के नाम से भी काफी सारे लोगों ने पहचाना था। तो उसका और एक नाम है that is Khurshidas, underline करेंगे। जरमर, परोडियानी पदमणी, नयना अने सिंजारो, ये उसके काफी अच्छे काव्य संग्रह बने। यहाँ पर वेणी भाई पुरोहित हमारे एक अच्छे श्री कृष्ण भगवान के भक्त ऐसे कवि जिसका नाम है दयाराम प्रभु भाई भट्ट, उसके द्वारा लिखी गई खूबसूरत सी कविता का हमें आस्वाद करवाएंगे, मतलब समझाएंगे। तो थोड़ी जानकारी लेते हैं हम दयाराम प्रभु भाई भट्ट के बारे में। मध्यकालीन के अंदर प्रेम लक्षणा भक्तिनी परंपरा को, यानी कि अंडरलाइन करेंगे, दया सखी के नाम से प्रसिद्ध हुए। खुर्शीदास नाम रखा गया था वेणीदास पुरोहित का, जबकि दया सखी नाम से प्रसिद्ध हुए थे दयाराम जी। ये याद रखिएगा, दोनों के उपनाम अलग अलग है। दयाराम जी का जन्म हुआ था आजना जो वडोदरा जिला है वहां पर चाणोद नाम का गांव है, वहां पर जन्म हुआ। रसिक वल्लभ, प्रबोध बावनी, अजामिल आख्यान, हनुमान गरुड़ संवाद जैसे उसकी उत्तम रचनाएं हुई। गोपी और कृष्ण का प्यार, गोपी और कृष्ण के भाव उर्मिया, गोपी और कृष्ण के संवेदना, ये सारी बातों के लिए दयाराम जी बहुत ही प्रसिद्ध बने। कृष्ण भक्ति के लिए उसके जितनी भी पदों की विशेषता करवाए वो अलग ही है। यहाँ पर बताना चाहते हैं अघरो दिवस के बारे में। अघरो दिवस मतलब होता है hard day, tough day. Simple सी बात है कि अगर आज मेरी मृत्यु होने वाली है तो आज मेरा लास्ट डे है और आज मेरी जितनी भी इच्छा है वो मैं परिपूर्ण करूंगा। अगर मुझे पता चल जाए कि रात को बारह बजे मैं मरने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर क्लास नहीं लूंगा, मैं भाग जाऊंगा और मैं अपनी सारी इच्छाएं परिपूर्ण करने की कोशिश करूंगा। आप भी करोगे। तो यहाँ पर दयाराम जी ने बताया है कि शायद तक मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं तो भगवान से विनती करूंगा कि हे भगवान, मेरे जितने भी मेरे लाइफ के अंदर पाप किए हैं वो प्लीज उसको अवॉइड करना, ध्यान मत देना, क्योंकि मैं एक मनुष्य हूं और मनुष्य से गलती होती है। मैं भक्त हूं, मैंने बहुत सारे पुण्य भी किए हैं, पर वहां पर जब मैं ऊपर आऊंगा स्वर्ग में तो वहां पर आप पाप और पुण्य का लेखा जोखा तो काउंट करोगे।
और उसके अंदर आप पाप काउंट करोगे तो प्लीज भगवान मेरे पुण्य को देखकर पाप को जरा मत देखना। ऐसी सारी प्यार भरी बातें यहाँ पर Dayaram जी प्रभु भाई भट्ट की पहले हम कविता सुन लेते हैं, फिर हम आस्वाद करेंगे वेणी भाई के द्वारा कि यहाँ पर एक्चुअली क्या कहना चाहते थे। लिखा है कि अघरो दिवस एक आवशे जे, अघरो मतलब हार्ड दिवस यानी कि मृत्यु का दिवस। અઘરો દિવસ એક આવશે રે હે અલબેલા શ્રીજી રે। अलबेला मतलब नटखट, गोपाल, कृष्ण भगवान, कृष्ण कन्हैया, मुरलीधर, मनोहर, कन्हैया, काना, गोपाल और माधव। हरि तारा नाम छे हजार, क्या नाम है लखवी कंकोतरी। यहाँ पर श्री जी कृष्ण भगवान का नाम लिया गया है। यहाँ पर अलबेला श्री जी श्री कृष्ण भगवान को बताया गया है कि हे कृष्ण भगवान, मेरे जीवन में भी एक दिन अघरा दिवस, टफ दिन आएगा, यानी कि मृत्यु का दिन आएगा। ત્યાં सुध लेजो मारा अलबेला श्री जी रे। उस वक्त सुध लेना, मेरा ध्यान रखना, मेरी केयर करना, ध्यान देने आना, है ना। जैसे नहीं कहते भाई यहाँ से तो कि मेरा एक आदमी भेजा गया है, जरा उसका ध्यान देना ना जरा, क्योंकि आप मेरे पहचान में उस तरह से, हे कृष्ण भगवान मैं आपका आदमी हूँ, मैं आपका भक्त हूँ, मैं भी ऊपर आऊंगा तो आप जरा मेरे को ध्यान देना कि मेरा जो पाप का लेखा जोखा होगा उसके अंदर थोड़ा मुझे सॉफ्ट कॉर्नर देना। ए वेळा सगा वाला सौ रेशे अळगारे। वहां पर जब आऊंगा तो सगा संबंधी मित्र वो कोई ऊपर साथ में नहीं होगा, बस हे भगवान आप ही मेरे साथ होगे और आप ही तो मुझे सपोर्ट करोगे। तो लिखा है कि ए वेळा ए समय सगा वाला सहु रेशे अळगा, अळगा मतलब दूर रहेंगे। जारे जमना किंकर झपट आवशे अलबेला श्रीजी रे। उस वक्त मैं आपका चाकर, मैं आपका नौकर, बस मैं ही आपको वहां पर काम आने वाला हूँ। और इस नौकर की जरा आप ध्यान देना, मैंने आपका बहुत ही ख्याल रखा है, बहुत भक्ति की है पूरी जिंदगी, तो आप इस नौकर को, इस चाकर को, इस दास को, इस भक्त को जरा ध्यान देना। जारे जमना किंकर झपटावशे अलबेला श्रीजी रे, अवसर आवी कर सहावशो नहीं कृष्ण जी। यहाँ पर बताते हैं कि ऐसा जब अवसर आएगा, ऐसा जब मौका आएगा तो हे कृष्ण भगवान, क्या उस टाइम पे आप मुझे सपोर्ट नहीं करोगे? क्या आप मेरा हाथ, कर का मतलब होता है हाथ, क्या उस वक्त आप मेरा हाथ नहीं थामोगे, मुझे सपोर्ट नहीं करोगे? दुश्मन नो दावो फालवशे अलबेला श्रीजी रे। और अगर नहीं करोगे तो दुश्मन लोग जो है उसको परेशानी होगी। सुनिए एक छोटी सी कहानी। इस दुनिया में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक होते हैं आस्तिक जो भगवान को मानते हैं, और एक होते हैं नास्तिक जो भगवान को बिल्कुल नहीं मानते हैं।
एक बार ऐसा हुआ कि रमेश और महेश ये दोनों मित्र हैं। रमेश नाम का बंदा भगवान को मानने वाला यानी कि आस्तिक था, और नरेश नाम का बंदा जो था वो नास्तिक था। दोनों घर में बैठे हुए थे। अचानक से राजा के चोर सिपाही आए। उसने बोला कि आपने हमारी महारानी के सोने का जो हार है वो चुरा लिया है, आपके ऊपर आरोप है, चलो आपको पकड़ा जा रहा है। उन दोनों को पता है कि राजा ने आरोप लगाया, आप कुछ भी कर लो ये तो हमें सजा देगा ही, जेल में पड़े रहेंगे, हमारा तो कुछ नहीं होगा, इससे बेटर है भागो यहाँ से। ले दोनों ने आपस में इशारा किया और वहां से भागना चालू किया। रमेश भगवान को मानने वाला भगवान का नाम लेता जा रहा है, भागता जा रहा है, भगवान बचाना, भगवान ये करना वो करना। और वो भगवान को बिल्कुल नहीं मानता था, वो तो अपने ऊपर भरोसा करता था। दौड़े जा रहे, अंधेरा हो गया, रास्ता चेंज किया, पर पता नहीं, ध्यान नहीं दिया, तो एक कुएं में दोनों गिर पड़े तबांग से। कुएं के अंदर एक साइड पत्थर पड़े हुए थे बड़े बड़े नुकीले, और एक साइड में थोड़ा कॉटन पड़ा था। दोनों दबांग से गिरे। रमेश जो था वो पत्थर पे गिरा, भगवान को मानने वाला आस्तिक था, वो कहां पर गिरा? पत्थर पे गिरा। उसकी हड्डियां टूट गई, खून निकल गया, परेशान से कराने लगा, और उसके बाजू में नरेश पड़ा। वो पड़ा तो कॉटन पे, उसको लगा नहीं। उसने ऐसे ऐसे हाथ घुमाया, पता चला यहाँ पर कॉटन है, पर हाथ घुमाया तो साथ में उसको एक छोटा सा हार भी मिल गया सोने का, जो रानी का था। तुरंत बोला, देखा क्या भगवान ने तेरे को कुछ नहीं दिया, दिया तो ऐसा, मेरे को देख सोने का हार मिला है और लगा भी नहीं। रमेश थोड़ा कंफ्यूज हो गया। उसको लगा मैं भगवान को मानता हूं, पर भगवान मुझे हमेशा बस परीक्षाएं लेते रहते हैं, इसी तरह से परेशानी करते रहते हैं। भगवान को उस वक्त समझ में आया कि भाई मेरा भक्त अगर मुझे गाली दे देगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा, उसको मेरे पे भरोसा नहीं रहेगा। और उस वक्त आसमान में से आकाशवाणी हुई, भगवान श्री कृष्ण बोले कि हे बेटा रमेश, ऐसा मत सोच तू कि तेरे साथ सिर्फ गलत ही हो रहा है, अच्छा होता है ना, पढ़ते हो ना तो पढ़ने के काफी लंबे समय के बाद आपको पता चलता है कि ये फायदा हुआ। उस तरह से भक्ति करते हैं तो तुरंत फल नहीं मिलता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि तू अपनी मेहनत के ऊपर डाउट करे, तू अपनी भक्ति के ऊपर डाउट करे, तू अपने भगवान पे डाउट करे। बेटा तुझे पता नहीं है, पर आज तुम्हारे नसीब में मृत्यु लिखी थी, पर तुम्हें छोटी मोटी खरोच आई और तुम्हें अपना जीवन दान प्राप्त हुआ है। और इसके नसीब में इसके नसीब में आज उस राजा के राजमहल के अंदर उसकी राजकुमारी के साथ शादी करके राजा बनने वाला था, तो इसको सिर्फ सोने का हार ही मिला है।
अब तू अपने हिसाब से सोच कि किसको ज्यादा अच्छा मिला है। ले जीवन के अंदर अच्छा कर्म करो। आज आप कुत्ते को खाना खिलाओ, गाय को घास खिलाओ, पुण्य का कार्य खिलाओ, और आप काउंटिंग करके बैठ जाओगे भाई शाम को छह बजे मुझे पुण्य मिलने वाला है, केलसी मार दो। संडे को शाम को बारह बजे मुझे पुण्य मिलेगा, मुझे थर्टी फर्स्ट दिसंबर साल के एंड में पुण्य मिलेगा। मिला है कभी किसी को? नहीं। अच्छा, कोई ऐसा फिक्स है कि पाप जो है उसका भी उसी तरह से मिलता है? टोटलिंग मार दिया, इधर पाप है इधर पुण्य है, शाम को छह बजे, संडे को बारह बजे, थर्टी फर्स्ट रात को मिलेगा, ऐसा नहीं होता है। पर हाँ, जितना लेट से मिलता है पाप चाहे पुण्य, कहते इंटरेस्ट के साथ मिलता है। अगर आपको मिलेगा थोड़ा लेट से मिलता है तो मिलेगा जरूर, पर क्या इंटरेस्ट के साथ। उस तरह से ये भी याद रखिएगा कि पाप का भी इंटरेस्ट जुड़ता है। सो हो सके तब तक पुण्य किया करो। यहां पर कुछ ऐसा ही कहते हैं कि अवसर आवे उस वेला, अब अवसर आया ऊपर जाने का, अवसर आवे उस वेला हे भगवान कर सहाव जो कृष्ण जी दुश्मन नो दावो फालो से। अगर आप मुझे सपोर्ट नहीं करोगे तो जो मेरे दुश्मन है वो हंसेंगे मेरे पे। देखा, पूरी जिंदगी कृष्ण कृष्ण करता रहा, कहाँ आया कृष्ण तेरे काम में। दुश्मनों फलाव से अलबेला श्रीजी रे, दोष देखी जो दीनानाथ अवसर जो है। मेरे में भी थोड़े बहुत दोष होंगे, गुण होंगे, परेशानी होगी, मैंने भी पाप किए होंगे, उसको अवसर जो अनदेखा करना, थोड़ा अवॉइड करना। अवसर जो रे ते समय कौन छोड़ाओ से अलबेला श्रीजी रे, उस वक्त कौन छुड़ाएगा, आप ही आओगे। कुपुत्र केरा अवगुण ढाक्या शोभा पिता नहीं रे, मैं आपका बेटे जैसा हूं, पर इस कुपुत्र ने, मैंने भी, इस दुनिया में सब कोई पाप तो करता ही है। क्या कृष्ण भगवान ने महाभारत रचा, क्या अच्छा था? क्या राम भगवान ने अपनी पत्नी सीता माता को जंगल भेज दिया, क्या अच्छा था? अब भगवान से गलती होती है तो हम तो सामान्य पुरुष है, हमसे भी गलती होती है। क्या गांधी से गलती नहीं हुई थी? क्या स्वामी विवेकानंद से गलती नहीं हुई थी? हर एक से होती है। पर यहां पर कहते हैं मैं कुपुत्र हूं, मुझसे कुछ गलती हो गई हो तो इस पिता को, आप पिता हो मेरे लिए, थोड़ा ढांकना रे, प्रकाश जे पोताने लजाओ जो अलबेला श्रीजी रे। और आपका प्रकाश मेरे पे थोड़ा डालना, अच्छा ज्ञान का, अच्छा गुण का, अच्छा संस्कार का, तो मैं आगे और भी बढ़ पाऊंगा। जे वो ते वो दयो कहलाव्यो प्रभु, जैसा भी हूं ये भगवान, ये दयो मतलब ये दया राम जी तुम्हारा हूं श्रीजी रे, तम बिना कौन निभाओ अलबेला श्रीजी रे, आपके अलावा मेरा कौन उद्धार करेगा, हे परम कृपालु श्रीजी रे। इस तरह से दयाराम भाई प्रभु भाई भट्ट ने अपने बारे में कुछ बताया है। भगवान श्री कृष्ण की भक्ति करते करते हैं। कवि दयाराम जी एक दल्लो आदमी હતો। दल्लो मतलब दयालु आदमी હતા, इसलिए इसको दल्लो कहते हैं, दुल्लो आदमी। अने दुलारो भक्त तो भगवान का बहुत ही प्यारा, उसको दुलारा कहते हैं।
ઓછવિયો ઉદ્ગાતા હતા, बहुत ही बहुत अच्छी तरह से वो भगवान का भजन कीर्तन करते हैं। कभी कभी कोई भी मंदिर में जाते हैं, वहां पर भजन धुन इतना अच्छा चलता है कि हम उसके रंग में रंग जाते हैं, उसकी धुन में मिक्स हो जाते हैं। कभी टाइम मिले तो संडे के दिन आपको जाने का इस्कॉन टेम्पल पे, और संडे संडे शाम को सात बजे वहां पर आरती होती है, और इतना बढ़िया आरती के बाद भजन धुन कीर्तन होता है कि उसके अंदर हमें वो गाते उसमें आधा तो समझ में नहीं आता है क्योंकि उसकी अलग भाषा होती है, पर हमें उसकी धुन, उसका रस, उसका लय, उसका ट्यूनिंग इतना अच्छा लगता है कि हम उसके साथ साथ नृत्य करने लगते हैं। तो वो जब उद्गारते थे भगवान भजन कीर्तन, तो बहुत ही प्यारी तरीके से उसकी रचना रसिक जन को माधुर्य लगता था, जो रसिक सुनने वाले को अच्छा लगता था। राधा और कृष्ण का श्रृंगार, उसकी भाव लालित्यता ऐसी प्रकट करते थे कि अच्छे खासे लोगों को शर्म आ जाती थी। એની બાનીમાં હવેલી સંગીત કા હિંચકા અને છતાંય પોતાની ગરમીને જેટલી ગરવાઈથી માયામાં ફસેલતા જીવને ઢંઢોળવા આધ્યાત્મિક અલબેલની જેમ પુકારતા હતા. દયારામનું જીવન નિરાધાર દશામાંથી જગદાધાર સુધી પહોંચ્યું હતું। निराधार, जिसको कोई भी आधार नहीं होता उसको निराधार कहते हैं, और जगत का आधार यानी कि भगवान, तो सामान्य इंसान से भगवान का इंसान बनने तक की उसकी सफर बताई है। सांसारिक निराधीपणु, संसार में इसको कोई किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं था सिवाय भगवान के ऊपर। आध्यात्मिक निजानंद पणु, भगवान की आध्यात्मिकता के अंदर निज का आनंद, पोता का आनंद नहीं, निजानंद पणा के अंदर हमेशा डूबा रहते थे। જીવન અને કવન મોહરી ઉઠ્યા, તેથી તેમણે ગાયું છે, એક વરિયો ગોપીજન વલ્લભ નહીં સ્વામી બીજો। वरियो मतलब शादी करना, मैं तो सिर्फ भगवान के साथ ही मेरा संबंध है, मेरा और किसी के साथ मेरा संबंध नहीं है। मेरा स्वामी, मेरा मालिक, मेरा ईश्वर सिर्फ एक ही है, वो है श्री हरि, श्री हरि, श्री हरि। गोपी भावना इस तरह से गीतों के अंदर वो पुष्टि मार्गीय मर्जादी माणसना मार्मिक मरकला रोमांच जगाड़े छे। इस तरह से प्यारे प्यारे जो वो भजन धुन कीर्तन करते थे, गीत गाते थे पुष्टि मार्गीय के, तो वो बहुत ही प्यारे थे और उसके अंदर हम भी अपने आप को खुला छोड़ देते थे। એના જીવનના રાજસી પ્રકૃતિનો રંગ, એના સાત્વિક પ્રકૃતિનો સંગ, એના કવન અને બંનેનો સંગમ. અને તેથી જ તે કહે છે કે નિશ્ચયના મહેલમાં વસે એ મારો વાલો, માનવીના નગટા, લોભી, લાલચુ અને ચંચળ મનને પારખી ગયો છે। हम जो है वो इसी दुनिया के अंदर सब लोभ मोह माया के अंदर फंसे हुए हैं। पहले ट्वेल्थ पास करो, फिर कॉलेज में जाओ, फिर अच्छी लड़की या अच्छी नौकरी वो पकड़ो, फिर वही संसार बसाओ, फ्रिज चाहिए, टीवी चाहिए, मोबाइल चाहिए, गाड़ी चाहिए, घूमना चाहिए, फिरना चाहिए। फिर अंत कहाँ आया? तो अंत है भगवान को मोक्ष प्राप्त करना। तो एक्चुअली जो अंत जहां पर है उसको ही आप टारगेट बनाओ ना।
तो आपको जीवन के अंदर कोई परेशानी नहीं होगी। ऐसा कहा गया है कि एक बंदा जो है वो नेपाल के अंदर एक बड़े से पहाड़ के अंदर बैठा हुआ है और वो जो बुद्धिस्ट होते हैं इसको मोक कहते हैं, क्या बोलते हैं, हाँ, वो साधु था और वहां पर बैठ के वो अपना ध्यान योग में बैठा रहता था। साइंटिस्ट लोग गए और अलग अलग प्रकार का उसका टेस्ट किया, अलग अलग नब्ज को, और पता चला कि इसके शरीर के अंदर करीबन अट्ठानवे परसेंट शांति है, अट्ठानवे परसेंट शांति है। वो बंदा एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन था अमेरिका के अंदर, पर करीबन पंद्रह सत्रह साल वो सब छोड़ छाड़ के इधर बैठ गया। एंड उसके ऑपोजिट के अंदर उसका ही एक मित्र था जो अमेरिका में उसके साथ ही काम करता था, एज it is वहां पर था। जब उसका टेस्ट किया गया तो उसके शरीर के अंदर दो परसेंट ही सिर्फ शांति थी। એટલે जिंदगी के अंदर ये दौड़ भाग से शांति नहीं मिलती, शांति प्राप्त करने के लिए आपको सब कुछ छोड़ छाड़ना पड़ रहा है। मोह माया को त्याग करो, अभी नहीं, हाँ बाद में। ऐसा हमारे कवि कहते हैं कि हमारा जो मन है वो लोभी, लालचू, चंचल, ऐसे मन को समझ गए थे અને તેથી कहते कि મારકનું ઢણકતું ઢોળ ઢલકે રે। अगर कोई एनिमल को छोड़ दिया जाए तो वो हर एक खेतर में जाके मुंह मारेगा, यहां पर से ये खा लेगा, वहां से वो खा लेगा, वहां पर ये खा लेगा। उस तरह से हमारा मन भी ऐसा ही है कि समझ लो कि सूरत के अंदर कोई नहीं है और आपको खुला छोड़ दिया जाए, जा बेटा जहां घूमना है घूम, तो थोड़ी देर पिज्जा खाएंगे, थोड़ी देर बर्गर खाएंगे, ये टीवी देख लिया, शॉपिंग कर लिया, ये ले लिया, वो ले लिया, और फिर फिर संतुष्टि होती ही नहीं है इससे। ले हमारा मन ऐसा है, ઢણકતું ઢોર जैसा है, वो બહુ નગ્રમાં સીમ ખેતર ભેળું કઈ પણ ના મૂકે। પછી મનને કહે છે, હે મનવા શ્રી હરિ શરણે રહેજે, बस भगवान के शरण में ही रहना, अवर उपाय नहीं, बस भगवान के अलावा तुम्हें और कोई उपाय मिलेगा नहीं। भगवान का पांव पकड़ ले, भगवान के शरण में चला जा तो तुम्हें मोक्ष की प्राप्त होगी, वैकुंठ प्राप्त होगा। જીવનની યાત્રા અને યાત્રા એ જીવન એ બંને એણે માણ્યા, તેમાંથી તેનું કવન અને કથન એ બંને મઠાર્યા છે. વિદ્વાન એના મધ્યકાલીન ગુજરાતીના પરંપરાના છેલ્લા પ્રતિનિધિ તરીકે એને પેખ્યો છે અને પોખ્યો છે. પેખ્યો મતલબ જોયો છે એન્ડ પોખ્યો मतलब उसका स्वागत किया है। पोखवू, जैसे घर के अंदर नई नवेली दुल्हन आती है तो उसके सास ससुर उसकी आरती उतार के इन्हें पेख्या कि भाई आओ आप, हम आपका स्वागत करते हैं। एम पेख्या मतलब જોયું અને પોખ્યા मतलब स्वागत करूं। इस तरह से श्री कृष्ण भगवान के परम भक्त के हिसाब से सभी लोगों ने उसका पेख्या है, भगवान के भक्त के हिसाब से सबने उसको देखा है और पोख्या है उसका स्वागत भी किया है।
લાગણીઓના લાડ લડાવી જાણનાર, ઈશ્વરનો લાડ ગેલો બની શકનાર, વર્ણાગી વાણીના ટહુકા રમાડનાર દયારામજી કોઈ એક ક્ષણે પોતાની જીવન યાત્રાને મુકામે આવી ગયો છે એવો અણસાર પામ્યા હશે ત્યારે લખાયેલી એક કૃતિ અહીં લીધી છે. મૃત્યુના તે દિવસે દયારામ જ કહી શકે છે કે અઘરો દિવસ કયો છે. ભગવાન શ્રી કૃષ્ણના શરણનું રટણ એને પદમાં રમતું મૂક્યું છે. કવિ નર્મદ પણ અંત ઘડીમાં અણસારો પામીને ગાયો છે કે રસિકડા નવ કરશો કઈ શોક રે. નર્મદે આવું એક કવિતા લખેલી હતી કે હે રસિકડા, રસવાળા મન, કોઈ પ્રકારનો શોક નહીં કરજે. જીવનની અંદર આ તો આવતું જ રહે છે. સંસ્કૃતમાં શ્લોક લખેલો છે કે યસ્ય જન્મમ તસ્ય મરણમ, જેનું જન્મ છે તેનું મૃત્યુ નિશ્ચિત છે અને જેનું મૃત્યુ છે તેનું જન્મ નિશ્ચિત છે. એટલે હે અર્જુન, તારે એની વિશે શોક ના મનાવવો જોઈએ. ये sanskrit में लिखा है, कृष्ण भगवान ने अर्जुन को बताया है, नर्मद ने अपनी भाषा में लिखा तो दयाराम जी ने अपनी भाषा में लिखा। ઈષ્ટદેવ કૃષ્ણને કવિ કહે છે કે હવે જો શરણ નહીં આપો તો શત્રુઓ રાજી થવાની ચેષ્ટા કરશે. એટલે હે ભગવાન, ये अंतिम समय है मेरा, मैं आपके चरणों में आ गया हूं, अगर अभी भी आप मुझे सपोर्ट नहीं करोगे तो जो मेरे ऑपोजिट वाले बैठे हैं नास्तिक लोग, वो तो हंसेंगे मेरे पे भी आपके भी। શત્રુઓ કહેશે કે આખું આળખું જીવન કૃષ્ણ કૃષ્ણ કરીને અંતિમ ઘડીએ પ્રભુએ તુમે દેખા ભી નહીં. કવિ પોતે જાણે છે કે જીવનમાં ભક્ત તરીકે ભાવપૂર્વક ભક્તિ કરે છે અને કવિ તરીકે જ્ઞાન અને ભક્તિ, માયા અને મુક્તિના ગીત ગાયા છે, પણ માનવી તરીકે ઘણી ક્ષતિઓ પણ મેં કરી છે. ક્ષતિ મતલબ પરેશાની ભી મેને કી હૈ. હે પ્રભુ, મારા અવગુણને સામે જોશો નહીં. મેરે જો ભી ગુણ અવગુણ હૈ, ગંદી બાત હૈ, ઉસકો દેખના મત. હું જેવો છું તેવો પ્લીઝ આપ મુઝે નિભાવી લેના, સ્વીકાર કર લેના. દયારામની ગરબી જાણીતી છે. તેના પદમાં પમરાટ હોય છે, તેના ધોળ ધબકે, વ્રજ ભાષામાં પદ પ્રેરણા આપે, તેની ગોપી ભાવની નિષ્ઠા નગારે ઘાવ કરે છે. એ જીવનના અંતના અણસારની ઘડીએ ઘેરાશ, સચ્ચાઈ અને ગહનતાને વિસારી જાય એમ નહીં. એને ઘેરાશનો ઘૂંટડો આ પદમાં છે અને એ ભીનું ભાવુક આંદોલન અહીંયા એ જગાડે છે. એમ આપણા કવિ એટલે કે વેણીભાઈ પુરોહિત બતાવે છે कि भगवान को विनती कर रहे हैं कि प्लीज भगवान, इस कृष्ण भगवान के भक्त, मतलब आपका भक्त, मुझे आप स्वीकार कर लेना, मेरा अंतिम दिन है, उसको स्वीकार।